सो, दोस्तों आप coding लैपटॉप लेना चाहते हो एंड आपकी ऑब्वियस चॉइस रहती है gaming laptop which is great of course because ज़्यादातर लोग ऐसा ही करते हैं। लेकिन क्या ये एक सही डिसीजन है? क्या गेमिंग लैपटॉप ही लेना चाहिए अगर मैं एक coding लैपटॉप लेने मार्केट में निकला हूँ? वेल, इसी टॉपिक पे आज की वीडियो में मैं आपको डिटेल्स बताने वाला हूं। तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहने वाली है अगर आप एक coding programming लैपटॉप मार्केट में लेने के लिए निकले हो एंड आपकी ऑब्वियस चॉइस जो है वो coding लैपटॉप बन चुका है। Well of course because of some obvious reasons gaming laptop जो है वो एक बहुत बढ़िया चॉइस बनती है coding लैपटॉप के लिए, क्योंकि coding लैपटॉप में जनरली आपको बहुत हाईली डिमांडिंग टास्क भी करने पड़ सकते हैं, जैसे कि वर्चुअल मशीन्स चलानी है, जैसे कि आपको डुअल बूट करना है, आपको एंड्रॉयड डेवलपमेंट के केस में एमुलेटर्स चलाने हैं, हैवी हैवी आईडीज चलानी है, बड़ी बड़ी रिपोजिटरीज ओपन करनी है। तो वहाँ पे आपको एक बहुत ही हाईली परफॉर्मिंग लैपटॉप चाहिए होता है जिसमें अच्छा सीपीयू हो, अच्छी खासी रैम हो। तो वहाँ पे लोगों की जनरल चॉइस बन जाती है gaming laptop, because gaming laptop में जनरली इन चीज़ों का ध्यान रखा जाता है। लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपको गेमिंग लैपटॉप में दिक्कत करने वाली हैं अगर आप उसको coding के लिए बाय करते हो, एंड कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपको फॉर श्योर हेल्प करने वाली हैं। तो इस वीडियो को एडवांटेजेस एंड ड्रॉबैक्स की कैटेगरीज में हम समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले मैं आपको फायदे बताता हूँ गेमिंग लैपटॉप लेने के coding एंड programming पर्पसेस के लिए। जो आपके गेमिंग लैपटॉप रहते हैं वो हाई परफॉर्मेंस के साथ आते हैं, because उसमें एच सीरीज के सीपीयूज आपको देखने को मिलते हैं जो कि बने ही हाई परफॉर्मिंग टास्क के लिए, जैसे कि गेमिंग, वीडियो एडिटिंग। तो वहाँ पे coding जैसे टास्क तो बहुत ईजिली ये लैपटॉप मैनेज कर सकता है। एंड अगर आप आ, मतलब हाई लेवल coding करना चाहते हो, जिसे कि आप अपने क्लाइंट्स के लिए काम करते हो, जहाँ पे आपने वर्चुअल मशीन्स हैं, डॉकर वगैरह, कुबरनेटीज, ये वो सब कुछ आप करना चाहते हो, तो वहाँ पे गेमिंग लैपटॉप आपको एक अच्छी खासी परफॉर्मेंस देने का प्रॉमिस ज़रूर करते हैं। परफॉर्मेंस एक ऐसा एस्पेक्ट है जहाँ पे लोग आंखें बंद करके गेमिंग लैपटॉप की तरफ जाते हैं जब भी उनको coding या programming के लिए लेना हो। लेकिन यहाँ पे अगर आप बेसिक coding करना चाहते हो तो क्या गेमिंग लैपटॉप एक अच्छा ऑप्शन है? वेल, मैं आपको वीडियो के अगले पार्ट पे बताऊंगा वो। दूसरा रीजन दोस्तों, एक अच्छी डिस्प्ले, because generally आपको गेमिंग लैपटॉप में 15.6 इंचेस की डिस्प्लेस मिलती हैं, जो coding करने वाले लोगों के लिए, प्रोग्रामर्स के लिए बेसिकली एक अच्छा खासा साइज होता है। एंड उनको लगता है कि वाओ, मेरा कोड, मेरा आईडीई मुझे ज़्यादा एरिया दिखा पा रहा है इस डिस्प्ले में। ऑफ कोर्स वो एक्सटर्नल मॉनिटर्स यूज़ करते हैं, बट लैपटॉप की स्क्रीन अगर बड़ी होती है तो उससे एक नेक्स्ट लेवल एक्सपीरियंस बनता है डेवलपर्स के लिए, because मैं खुद डेवलपर रह चुका हूँ तो मैं इस चीज़ को समझ सकता हूँ। लेकिन गेमिंग लैपटॉप में अच्छे रिफ्रेश रेट्स होते हैं, कम रिस्पॉन्स टाइम होता है, कलर गैमेट अच्छा होता है, उसका उसका coding से या programming से कोई लेना देना नहीं है। लेकिन एक बिगर साइज का होना ही सिर्फ बेनिफिशियल रहता है coding के केस में। तो बाकी चीज़ें आपके लिए ओवरकिल हैं, वहाँ पे पैसा स्पेंड करके कोई जनरली फ़ायदा नहीं रहता है। अगला रीज़न दोस्तों वो है एक्सपेंडेबिलिटी। जनरली आपको गेमिंग लैपटॉप एक्सपेंडेबल ऑप्शंस के साथ मिलते हैं, जिसमें आप फ्यूचर में रैम, स्टोरेज सब कुछ एक्सपैंड कर सकते हो। तो वो कहीं ना कहीं डेवलपर्स के केस में रहता है, ठीक है आज मैं आठ जी बी वाला लैपटॉप ले लेता हूँ, कल को मैं इसको सोलह जी बी करा लूँगा। जो नॉन गेमिंग लैपटॉप में जनरली आपको वो चीज़ें कम देखने को मिलती हैं। तो ये भी एक रीज़न है जिसकी वजह से लोग गेमिंग लैपटॉप्स की तरफ जाते हैं जब भी उनको programming के लिए लैपटॉप लेना होता है। उसके बाद जो एक बहुत बड़ा रीज़न है दोस्तों, कूलिंग सिस्टम का होना। जनरली नॉर्मल लैपटॉप में आपको अच्छा कूलिंग सिस्टम नहीं मिलता एंड हाई डेवलपमेंट के केस में आपका लैपटॉप जो है वो हीट करता है, फैंस फास्ट मूव करते हैं, तो वहाँ पे अच्छे कूलिंग सिस्टम का होना यानी आपके लैपटॉप के कंपोनेंट्स को ठंडे करने में हेल्प करता है। तो ये भी एक रीज़न है जिसकी वजह से गेमिंग लैपटॉप coding में हेल्प करते हैं। एंड जनरली लैपटॉप्स जो हैं वो बैकलिट कीबोर्ड्स के साथ आते हैं जो आपको टाइपिंग एंड इन सभी चीज़ों में बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों कुछ ड्रॉबैक्स की मैं आपको बात बताता हूँ जिसकी वजह से अगर मैं पर्सनली coding सीखने के लिए या बेसिक coding के लिए लैपटॉप खरीद रहा होता तो मैं कभी भी गेमिंग लैपटॉप नहीं लेता। सबसे पहला रीज़न दोस्तों, पोर्टेबिलिटी। पोर्टेबिलिटी एक ऐसा इशू है जो पर्सनली मैं फेस करता हूँ। आप देख सकते हो मेरे पास पीछे Asus ROG Zephyrus पड़ा है। मुझे इसमें जब भी coding करनी होती है या जब भी वीडियो एडिटिंग करनी होती है मैं इसको यहाँ से नहीं मूव कर पाता। कई बार मेरा मन करता है यार मैं बेड पे लेट के इसको अपने लैब पे रख के आराम से वीडियो एडिटिंग करता हूँ, बट मैं वो चीज़ नहीं कर पाता because ये बहुत ज़्यादा हैवी लैपटॉप है और ईजी टू कैरी नहीं है। वापस ला के सेटअप करना मतलब सिर खपाई वाला काम लगता है मुझे, तो इसीलिए मैं इसको कभी भी यहाँ से मूव नहीं करता। तो पोर्टेबिलिटी अगर आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आप जगह जगहों पे जाके coding करते हो, जहां मन कर गया वहां बैठ के coding करते हो, तो आपको गेमिंग लैपटॉप नहीं लेना चाहिए। एंड ऑफ कोर्स अगर आप बेसिक coding करने वाले हो तो आप पी सीरीज सीपीयूज के साथ जाइए, 1.5 केजीज तक आपको इजीली अवेलेबल लैपटॉप्स मिल जाएंगे जो आपके coding की सारी ज़रूरतों को पूरा कर देंगे। एंड आजकल एच सीरीज के सीपीयूज भी नॉर्मल लैपटॉप्स में आने लगे हैं, जैसे Asus की क्रिएटर सीरीज है वो आपको coding में अच्छा खासा हेल्प कर देगी, उसमें एच सीरीज का प्रोसेसर आता है एंड उसका वेट भी 1.8 केजी है। तो इस तरह से आपको कई लैपटॉप्स मिलते हैं, कुछ मैं डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक्स दे दूंगा। दूसरा ड्रॉबैक दोस्तों, बैटरी बैकअप का कम होना। जनरली जब आप पोर्टेबिलिटी की बात करते हो तो आप चार्जिंग कनेक्ट करके नहीं coding करोगे, आप लैपटॉप को उठाओगे, सोफे पे बैठोगे और coding स्टार्ट कर दोगे। तो उस केस में अच्छे बैटरी बैकअप का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एंड गेमिंग लैपटॉप में जो कंपोनेंट्स होते हैं ना, वो भूखे होते हैं पावर के। वो पावर का भूखे होने का मतलब वो बहुत ज़्यादा बैटरी कंज्यूम करेंगे, इसीलिए जनरली गेमिंग या हैवी टास्क जो है लोग बैटरी कनेक्ट करके ही करते हैं। अब जैसे मेरे पास ये लैपटॉप है, ठीक है, इसमें भी एच सीरीज का सीपीयू है, लेकिन ये एक बहुत लाइट वेट लैपटॉप है और ये छोटे साइज का है, फोर्टीन इंचेस की डिस्प्ले है। इसको मैं कहीं भी ले जाता हूँ तो मेरा काम ईजिली हो जाता है और मुझे ये नहीं सोचना पड़ता यार बहुत हैवी है, मैं कैसे इस पर काम करूँगा। तो बैटरी बैकअप दूसरा रीज़न है जिसकी वजह से मैं गेमिंग लैपटॉप नहीं लूँगा अगर मैं नॉर्मल coding programming के लिए लैपटॉप खरीद रहा हूँ। तीसरा रीज़न बजट।
गेमिंग लैपटॉप, अच्छे गेमिंग लैपटॉप जनरली महंगे ही आते हैं और बजट गेमिंग लैपटॉप लेने से अच्छा है आप कोई प्रोफेशनल लैपटॉप अपने लिए खरीद लो। तो बजट अगर आपके पास कम है, आई वुड से आप प्रोफेशनल लैपटॉप के साथ जाओ, आपको अच्छा बैटरी बैकअप मिलेगा, पोर्टेबिलिटी मिलेगी और आप अपने पैसे भी बचा पाओगे। अगला रीजन दोस्तों, डेडिकेटेड जीपीयू का प्रेजेंट होना गेमिंग लैपटॉप में, जो आपके coding और programming में किसी भी काम नहीं आते हैं। तो डेडिकेटेड जीपीयू का होना ओवरकिल है coding पर्पसेस के लिए। तो अगर आप बेसिक कॉलेज लेवल की coding कर रहे हो तो आई वुड रिकमेंड कि आप अपना बजट बचाइए, प्रोफेशनल लैपटॉप्स के साथ जाइए, वहां पे आपकी coding आराम से निकल जाएगी। अगर मैं कंक्लूजन की बात करूं तो अगर मुझे पता है कि मुझे गेमिंग तो करनी ही करनी है और coding मेरा मेन फोकस है, बट मैं गेमिंग हमेशा करता रहता हूं, मतलब जब मैं coding नहीं कर रहा मैं गेमिंग करता हूं लैपटॉप में, फिर तो ऑप्शन ही नहीं है, फिर तो हमें गेमिंग लेना है। लेकिन अगर आप लैपटॉप सिर्फ coding पर्पस के लिए ले रहे हो और आप coding में उतनी हाई लेवल डेवलपमेंट नहीं करना चाहते, मतलब आ, मतलब एक कंपनी लेवल की डेवलपमेंट, जिसको मैं बोलूँगा प्रोडक्ट लेवल की डेवलपमेंट नहीं कर रहे हो, जिसमें आपको अपने सिस्टम को एज अ सर्वर यूज़ करना है, अपने सिस्टम में सारी सर्विसेज को रन करना है, ये वो, उस केस में आप नॉर्मल प्रोफेशनल लैपटॉप के साथ जा सकते हो with P series of CPUs, आपको अच्छी परफॉर्मेंस मिल जाएंगी। आई होप आप दोस्तों ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी एंड अगर ऐसा है वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ऐसी और वीडियोस के लिए। मिलते हैं फिर किसी वीडियो में फिर किसी ऑसम कंटेंट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, thanks for watching, thanks a lot.